Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आज हमको topic करना है हिन्दी व्याकरण में ही क्वेश्चन के माध्यम से बहुत अच्छे से क्लियर भी कर लेंगे आज अविकारी शब्द, जिनको हम अव्यय भी कहते हैं। तो सबसे पहले तो इसका शब्द का अर्थ ही समझ में आना चाहिए कि अव्यय का यदि हम टुकड़े करें तो क्या मिलता है, अधन व्यय। अ का अर्थ क्या होता है, नहीं, और व्यय का अर्थ होता है खर्च। तो जहां खर्च ही ना हो वो क्या है, अविकारी शब्द। तो इसका जो परिभाषा है वो क्या रहती है कि जिन शब्दों में, जिनके स्वरूप में लिंग, वचन, काल, कारक इनका कोई प्रभाव नहीं पड़ता, कोई विकार नहीं आता है, वह शब्द अविकारी शब्द कहलाते हैं। और लास्ट के वीडियोस में हम सभी विकारी शब्द को पढ़ चुके हैं, जो क्या थे, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, क्योंकि वहां हमने देखा था कि उन शब्दों के स्वरूप में लिंग, वचन, काल, कारक का प्रभाव पड़ रहा था। ठीक है, तो अविकारी शब्द क्या होते हैं, जहां कोई प्रभाव ना पड़े उनके लिंग, वचन, काल, कारक में। तो उसी तरीके से हमें इनके प्रकार जो हैं वो अच्छे से समझने होते हैं, ध्यान से अच्छे से आपको सुनना है। तो अव्यय शब्द जो हैं उनके कितने प्रकार होते हैं, अव्यय जो है वो छह प्रकार से काम करते हैं। किसी किसी बुक में आपको चार दिखेंगे, किसी में पांच दिखेंगे। एग्जाम के अकॉर्डिंग आपको छह प्रकार जो है वो याद रखने हैं। और वो कौन कौन से होते हैं, तो वो जो छह प्रकार होते हैं कौन कौन से होते हैं, सबसे फर्स्ट क्रिया विशेषण होता है, सेकंड होता है समुच्चय बोधक, थर्ड होता है संबंध बोधक, उसके बाद है विस्मयादि बोधक, ठीक है, और पांचवा है सकारात्मक और नकारात्मक, और लास्ट में है निपात। तो ये छह अव्यय की तरह कार्य करते हैं। तो अव्यय छह प्रकार से कार्य करते हैं, इन छह को याद रखना है, पांच को नहीं। ठीक है, याद रखिएगा आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग। चलिए थोड़ी थोड़ी सी इनकी मैं आपको बता देती हूँ। क्रिया विशेषण जो होते हैं उनके भी प्रकार होते हैं चार। कालवाचक, कालवाचक कौन से अव्यय होते हैं, जो समय के होने को बताते हैं, जैसे कल, जब, अब, तब, पहले, बाद में, अभी अभी। ठीक है, नेक्स्ट स्थानवाचक, स्थानवाचक जो स्थान का बोध कराएं, यहाँ वहाँ, ये ऊपर नीचे, बाएं, पास दूर, अंदर बाहर। थर्ड रीतिवाचक क्रिया विशेषण होता है, जिसमें क्या होता है, जो काम करने की विधि है, रीति है, उसको व्यक्त किया जाता है, जैसे कि धीरे धीरे, झटपट, तेज, इसकी ओर, उसकी ओर।
नेक्स्ट जो क्रिया विशेषण है परिमाणवाचक, जिसमें परिमाण का बोध होता है, थोड़ा थोड़ा, जितना, उतना, अधिक, कम, कुछ। तो ये चारों क्रिया विशेषण के प्रकार हैं, कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक विशेषण, क्रिया विशेषण और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो ऐसे आप जो है वो यदि नोट कर रहे हैं तो नोट करते जाइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बिल्कुल मैं आप लोगों को RBSE की बुक से ही जितने भी क्वेश्चन होते हैं वहीं से समझाती हूँ और वहीं से आपको पढ़ाने की कोशिश करती हूँ। दूसरा जो है अव्यय शब्द, वो है समुच्चय बोधक, जो कि क्या करता है, एक वाक्य को दूसरे वाक्य से या एक वाक्यांश को दूसरे वाक्यांश से जोड़ता है। जैसे और है, अथवा है, या है, किंतु, परंतु, लेकिन, मगर, ये सभी आएँगे समुच्चय बोधक अव्यय में। तीसरा जो हम देखते हैं संबंध बोधक, जहाँ पर कारक विभक्ति चिन्ह आ जाता है, परसर्ग आ जाता है, तो वह होता है संबंध बोधक, ठीक है, अव्यय होते हैं, जो कि क्या करते हैं, संज्ञा या सर्वनाम के बाद प्रयुक्त होकर दूसरे शब्दों से उसका संबंध जो है वो बताते हैं। तो क्वेश्चन करेंगे, वहाँ भी बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। फोर्थ नंबर पर विस्मयादि बोधक अव्यय, जो कि क्या करते हैं, भावों को व्यक्त करते हैं, जैसे हाय हो गया, अच्छा हो गया, छी हो गया, वाह हो गया, शाबाश हो गया, <clears throat> बहुत खूब हो गया, ठीक है, ये सभी। सकारात्मक और नकारात्मक ये तो सभी जानते हैं, हाँ, जी हाँ, नहीं, जी नहीं, ये सभी। लास्ट में जो निपात, निपात क्या होते हैं, यह भी अव्यय का प्रकार है, जो कि किसी भी चीज पर क्या देता है, बल देता है, जैसे ही है, भी है, तक, तो, केवल, मात्र, भर, ठीक है। तो ये सभी जो हैं क्या है, अव्यय हैं, अव्यय के प्रकार हैं। कितने होते हैं, छह होते हैं। तो चलिए अब क्वेश्चन के माध्यम से देखते हैं। क्वेश्चन वन, मदन तेजी से दौड़ा, वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रकार बताइए। तो यहाँ क्रिया विशेषण का प्रकार पूछा गया है। तो मैंने आपको बताया क्रिया विशेषण चार प्रकार की होती है, रीतिवाचक, स्थानवाचक, कालवाचक और परिमाणवाचक। तो यहाँ पर मदन तेजी से दौड़ा, ये कौन सा क्रिया विशेषण का प्रकार है? तो यहाँ पर आपको क्या बताना है कि तेजी से, अब देखिए यहाँ पर जो तेजी से है वो आंसर रहेगा रीतिवाचक, क्योंकि यहाँ क्रिया जो है उसकी रीति बताई जा रही है कि वो कैसे काम कर रही है। अब एक थोड़ी सी ट्रिक है, वो भी देखिए। यदि आपके ये जैसे कि वाक्य है, इसमें कैसे का प्रश्न उठे तो क्या है वो रीतिवाचक क्रिया विशेषण। जैसे मदन कैसे दौड़ा, ठीक है, मदन कैसे दौड़ा, तो कैसे दौड़ा, तेजी से दौड़ा, तो ये हुआ रीतिवाचक क्रिया विशेषण। नेक्स्ट देखिए, अगर कालवाचक क्रिया विशेषण हो और इसकी एक ट्रिक है, वो क्या है, जब वाक्य जो है उसमें कब का प्रश्न उठे।
ठीक है, कब का प्रश्न उठे, जैसे वह कब आएगा तो वह आज आएगा। ठीक है, वाक्य है कि वह आज आएगा, तो क्या है, आज यानी समय का बोध बता रहा है, तो क्या है, कालवाचक क्रिया विशेषण। वहीं स्थानवाचक, स्थानवाचक की ट्रिक क्या होगी कि जो कि स्थान की बात करे और जहां पर कहाँ का प्रश्न उठे, ठीक है, कि हम कहाँ जा रहे हैं, तो आंसर क्या आएगा, हम दिल्ली जा रहे हैं, हम मुंबई जा रहे हैं, तो वहां कहाँ का प्रश्न होगा। वहीं परिमाणवाचक क्या होगा, परिमाणवाचक में कितना या कितनी, ये प्रश्न जो है वो उठेगा। कैसे कि उसका दाम कितना है या वह कितनी मात्रा में है, वह कितने किलो का है, वह कितनी, वहां पर कितनी चीजें रखी हैं। ठीक है, तो वहां क्या है, परिमाण या कि परिमाण की बात जो है वो बता रहा है। तो मैंने आपको क्या बताया कि रीतिवाचक में कैसे का प्रश्न उठेगा, आप लिख लीजिए इसे। कालवाचक में कब का प्रश्न उठेगा, स्थानवाचक में कहाँ का प्रश्न उठेगा और परिमाणवाचक में कितनी का या कितना का प्रश्न उठेगा। ठीक है, तो ये चीज आपको बिल्कुल क्लियर हो गई होगी क्रिया विशेषण में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, मैं जल्दी जाऊंगा ताकि आराम कर सकूं, वाक्य में रेखांकित शब्द क्या है? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक या विस्मयादि बोधक। तो सोचिए यहाँ पर ये जो ताकि है यह क्या है, क्रिया विशेषण है, संबंध बोधक है, समुच्चय बोधक है या विस्मयादि बोधक है। तो देखिए क्वेश्चन कम है या ज्यादा है इसका फर्क नहीं पड़ता है, आपको topic समझ में आना चाहिए। जो चीज मैं आप लोगों को बताती हूँ वो चीज आप जो है कहीं भी डायरी में या जहां आप नोट करते हैं वहां उनको नोट करते जाइएगा, क्योंकि लास्ट टाइम में ये ट्रिक जो होती हैं यही काम आती हैं। तो यहाँ पर देखिए ये क्या है, ये एक पूरा वाक्य है और यहाँ पर भी एक पूरा वाक्य है। तो ये किससे जोड़, जुड़ रहा है, ये जुड़ रहा है ताकि से। ठीक है, तो हमने समुच्चय बोधक अव्यय में क्या देखा था कि समुच्चय बोधक अव्यय वे अव्यय होते हैं जो कि एक वाक्य को दूसरे वाक्य से या एक वाक्यांश को दूसरे वाक्यांश से जोड़ते हैं। जहां हमने, मैंने आपको बताया कि और आएगा, अथवा, एवं, लेकिन, किंतु, परंतु, मगर, बल्कि, क्योंकि, ये सभी शब्द आते हैं। मोहन बाजार की ओर गया, वाक्य में रेखांकित शब्द है, तो यहाँ पर जो की ओर है इसी को रेखांकित मानिए। मोहन बाजार की ओर गया, इस वाक्य में रेखांकित शब्द है। क्रिया विशेषण है, विशेषण है, समुच्चय बोधक है या सर्वनाम है। तो बिल्कुल यहाँ पर की ओर सर्वनाम तो नहीं है और ना ही विशेषण है। ए और सी में फटाफट से आंसर जो है वो सोचिए क्या हो सकता है।
तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा क्रिया विशेषण, ठीक है। और कौन सी क्रिया विशेषण? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, किस वाक्य में निपात का प्रयोग नहीं हुआ है? तुम कहाँ तक जा रहे हो, मैं भी साथ चलूँगा, वह तो नहीं चलेगा, वह पढ़ाई कर रहा है। यहाँ निपात का प्रयोग किस वाक्य में नहीं हुआ है ये आपको पता करना है। तो देखिए बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है कि निपात जो है वह क्या होते हैं, जो वाक्य पर बल देते हैं। तो यहाँ क्या है, तक जो है वह क्या है, निपात शब्द है। भी, तो, ये तीनों क्या है, ए, बी और सी, इनमें निपात शब्द का प्रयोग हुआ है। लेकिन वह पढ़ाई कर रहा है, यह क्या है, यहाँ पर कोई भी निपात शब्द का यूज नहीं हुआ है। आंसर होगा ऑप्शन डी। किस वाक्य में निपात का प्रयोग हुआ है? अब किस वाक्य में हुआ है इसे आप देखिए। हरीश छत पर बैठा है, कल एक कवि गोष्ठी का आयोजन किया गया है, आप भी आइएगा, मैं छुट्टी के दिन घर पर रहता हूँ। तो यहाँ पर देखिए आंसर क्या रहेगा, किस वाक्य में निपात का प्रयोग हुआ है? बिल्कुल ऑप्शन सी में देखिए आप, आप भी आइएगा, तो भी क्या है, भी जो है निपात है। बाकी ऑप्शन जो है यह भी देख लीजिए। हरीश छत पर बैठा है, कहाँ पर बैठा है? छत पर बैठा है। तो ये छत पर जो है यह क्रिया विशेषण है। कौन सा क्रिया विशेषण है? क्योंकि कहाँ का आ रहा है, तो यह है स्थानवाचक क्रिया विशेषण। हरीश कहाँ पर बैठा है? छत पर बैठा है, यह है स्थानवाचक क्रिया विशेषण। कल एक कवि गोष्ठी का आयोजन किया जाएगा, कब किया जाएगा? कल किया जाएगा, ठीक है। कब का आ रहा है तो कालवाचक क्रिया विशेषण। मैं छुट्टी के दिन घर पर रहता हूँ, तो मैं किस दिन रहता हूँ? मैं कब रहता हूँ? छुट्टी के दिन घर पर रहता हूँ, ठीक है। तो ये कौन सा होगा? कालवाचक क्रिया विशेषण। अव्यय के भेद होते हैं, तो चलिए फटाफट से बताइए, मैंने आपको बता दिया था छह भेद होते हैं, चार होते हैं, तीन होते हैं या दो होते हैं।
तो देखिए, पहले की पुरानी की बुकों में आपको अव्यय के चार भेद नजर आएँगे, जिसमें निपात और सकारात्मक और नकारात्मक, ये दोनों अव्यय के प्रकार नहीं मिलेंगे। लेकिन अब ये चीज जो है वो बिल्कुल सही हो चुकी है। अव्यय के कितने भेद हैं? छह भेद हैं, जो कि मैंने आपको बताए थे। क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक और विस्मयादि बोधक, सकारात्मक और नकारात्मक और निपात। ठीक है, इनमें किन शब्दों की गणना अव्यय के अंतर्गत की जाती है? क्रिया विशेषण शब्द, क्रिया शब्द, विशेषण शब्द या संज्ञा शब्द। तो अव्यय के अंतर्गत की जाती है किन शब्दों की गणना? तो बिल्कुल अव्यय की डेफिनेशन ही होती है कि जिनके स्वरूप में लिंग, वचन, काल, पुरुष कारक का प्रभाव नहीं पड़ता है, कोई विकार नहीं आता है, परिवर्तन नहीं होता है, वो अव्यय होते हैं। तो संज्ञा में तो होता है, विशेषण में भी होता है और क्रिया में भी होता है। तो आंसर क्या रहेगा? अव्यय किसके अंतर्गत आएँगे? क्रिया विशेषण शब्द के अंतर्गत। नल बूंद बूंद टपक रहा है, वाक्य में रेखांकित है। विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण या सर्वनाम। तो देखिए फटाफट से ट्रिक लगाइए जो मैंने आपको छोटी छोटी सी बताई थी कि नल बूंद बूंद टपक रहा है। कैसे टपक रहा है? बूंद बूंद टपक रहा है। तो देखिए हम लोग संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया विशेषण सब कुछ कर चुके हैं। यहाँ बूंद बूंद जो है वह विशेषण तो नहीं है, कोई विशेषता नहीं बताई जा रही। क्रिया नहीं है, क्रिया क्या है? टपकना। ठीक है, सर्वनाम नहीं है यहाँ पर, क्या बचा? क्रिया विशेषण। तो ये क्रिया का कौन सा प्रकार है फटाफट से बताइए। नल कैसे टपक रहा है? बूंद बूंद टपक रहा है। तो ये है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। तो मुझे लगता है कि आठ क्वेश्चन करते करते आपको अव्यय या अविकारी शब्द जो है वो अच्छे से समझ में आ चुके होंगे। निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में रीतिवाचक क्रिया विशेषण नहीं है? गाड़ी तेज चल रही है, लड़का धीरे धीरे दौड़ा, मैं उनसे भली भांति परिचित हूँ, वीणा बाहर रखी है। तो इन चारों के ही आंसर आपको आने चाहिए। निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में रीतिवाचक क्रिया विशेषण नहीं है? तो देख लीजिए कैसे का जो आंसर है नहीं मिले तो वहां आपका आंसर जो है वो हो जाएगा। ठीक है, अब गाड़ी कैसे चल रही है? तेज तेज चल रही है। लड़का कैसे दौड़ा? धीरे धीरे दौड़ा। मैं उनसे कैसे परिचित हूँ? भली भांति परिचित हूँ। बीड़ा कैसे रखी है? अब यहाँ पर बीड़ा कैसे रखी है? बीड़ा बाहर रखी है। क्वेश्चन आंसर दोनों ही क्या है? बिल्कुल भी मेल नहीं खा रहे हैं। तो बीड़ा कहाँ रखी है? यहाँ तो क्या होगा? स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा। तो आंसर है डी। बाकी तीनों में क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण।
निम्नलिखित वाक्यों में किस वाक्य में क्रिया विशेषण नहीं है? तुम बहुत देर से आए, मैंने उसे अच्छी तरह समझा दिया है, अखिल पूर्णतः स्वस्थ है या बीमार लड़का भी दौड़ रहा है। तो फटाफट से अब किसी का भी ये आंसर जो है वो गलत नहीं होगा, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चन करने के बाद, इतनी डिटेल में समझने के बाद क्वेश्चन गलत भी नहीं हो सकता कि इन वाक्य में क्रिया विशेषण किसमें नहीं है। तो यहाँ पर देखिए बहुत अच्छे तरीके से, तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा राइट वो क्या रहेगा? बिल्कुल ऑप्शन डी रहेगा, बीमार लड़का भी दौड़ रहा है। यहाँ भी क्या है? निपात है, तो इसलिए इस वाक्य में क्रिया विशेषण नहीं है। निम्न में से किसमें निपात का प्रयोग नहीं हुआ है? कोई पढ़े या ना पढ़े मैं तो पढ़ूँगा। इस वर्ष वर्षा अच्छी हुई और फसल भी अच्छी हुई, मात्र मुझे इजाजत मिली है, ना मैं आऊँगा और ना ही मेरा भाई आएगा। ठीक है, तो निपात का प्रयोग नहीं हुआ है। तो बिल्कुल चारों ऑप्शन ही आपको पता होने चाहिए, चारों ऑप्शन को ही आप ध्यान से देखिए। कोई पढ़े या ना पढ़े मैं तो पढ़ूँगा, तो आ गया, निपात बिल्कुल यूज हुआ है यहाँ। इस वर्ष वर्षा अच्छी हुई और फसल भी अच्छी हुई, भी आ गया। मात्र मुझे इजाजत मिली, मात्र आ गया, लेकिन यहाँ कोई निपात शब्द नहीं है, ना मैं आऊँगा और ना मेरा भाई आएगा। ठीक है, यहाँ पर कोई भी निपात शब्द का प्रयोग नहीं हुआ है, तो आंसर है डी। निम्नलिखित वाक्य किस अव्यय से पूरा होगा? आजकल धन डैश कोई नहीं पूछता, के बिना, साथ, तक को और कहाँ। तो यहाँ पर कौन सा अव्यय लगाएँगे कि ये वाक्य पूरा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर हम क्या लगाएँगे? आजकल धन के बिना कोई नहीं पूछता। ठीक है, तो ये इसका क्या बता दिया? संबंध बता दिया। तो ये क्या है? संबंध बोधक अव्यय। तो यहाँ तक हमने 12 क्वेश्चन किए हैं, क्वेश्चन आपने 12 किए हैं, तो ये समझिए आप 30 क्वेश्चन कर चुके हैं, क्योंकि आपने कंसेप्ट जो है वो क्लियर किया है। ठीक है, अब आप लोग अविकारी शब्द या अव्यय शब्दों में से कोई भी गलती नहीं करोगे। तो चलिए इसी तरीके से आप पढ़ाई करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, और वो आपका टॉपिक जो है होगा काल का टॉपिक होगा। आप लोग काल का टॉपिक जो है वो पढ़कर आइएगा, कल हम लोग इसके प्रश्न जो है वो हल करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.